उम्मीद है कि bihar में जो स्वास्थ्य व्यवस्था वेंटिलेटर पर है, इसे अपग्रेड कर दिया एमसीएच में, तो ये नीचे से लेके ऊपर तक का सुधारने की चीज़ है। और जब तक ये नहीं सुधरेगा ना, bihar दो दो भारत देश ही दो दो बार आप
bihar में दो सीटों पर उपचुनाव है और उपचुनाव को लेकर लगातार तैयारियाँ जोर शोर से चल रही है। एक तरफ जहाँ भारतीय जनता पार्टी है तो वहीं पूरी महागठबंधन। आखिरकार Pappu Yadav की पार्टी जो जाप है किसका समर्थन करेगी, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ राजू दानवीर हैं जो कि जाप के प्रदेश के युवा अध्यक्ष हैं, उनसे बात करते हैं। चुनाव होने जा रहे हैं दो सीटों पर, मोकामा और गोपालगंज, किसके समर्थन है आपकी पार्टी को?
जी, ये तो हमारे जो शीर्ष नेतृत्व हैं और हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Pappu Yadav जी तय करेंगे। जिधर कहेंगे हमारी पूरी जन, हमारी पूरी पार्टी के लोग सब लोग उधर हो जाएंगे, तो वो तय करेंगे इस मामले में।
अच्छा, एक सवाल है कि आप लोग हमेशा सड़कों पर रहते हैं, चाहे कोई भी मुद्दा हो। इन दिनों कल Tejashwi यादव बीते दिन पहुंचे थे औचक निरीक्षण में एनएमसीएच, और एक सुपरिटेंडेंट को उन्होंने तत्काल जो है वो निलंबित किया है और अब वो सुपरिटेंडेंट का कहना है ये गलत हुआ है हमारा। कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, वहाँ पर जो गए और वहाँ पर क्या माहौल रहा होगा, किस परिस्थिति में सस्पेंड किए और उनका क्या राय रहा, ये तो वहाँ बाद का मैटर है। पहले मैटर ये है कि bihar में स्वास्थ्य व्यवस्था कब सुधरेगा और कब तक ये हालात में रहेगा। अब तो नई सरकार आई है, नई सरकार से हमें उम्मीद है कि bihar में जो स्वास्थ्य व्यवस्था वेंटिलेटर पर है, इसे अपग्रेड कर दीजिए, इसे जो प्राइवेट में जो सुविधा मिलती है उसकी सुविधा यहाँ पर आप दे दीजिए, ताकि एक गरीब भी वहाँ से चले तो उसको पैसा ना लगे। यहाँ तो ये होता है कि ये दवाई मिला नहीं मिला, ये दवाई वहाँ से ले आइए, ये दवाई यहाँ से ले आइए। यहाँ पर तो पीएमसीएच का हाल क्या है, एनएमसीएच का हाल क्या है, सबसे छिपा हुआ नहीं है। ये आम जनता किसी से भी पूछेगा वो अपनी राय रखेगा, देगा।
कैसे सुधरेगा? डॉक्टर को हटाया गया तो डॉक्टर अब कह रहे हैं कि ये गलत हो रहा है, कैसे? हाउ?
तो आप तो बोल रहे हैं कि पूरे सिस्टम को सुधारने, आप पूरे हॉस्पिटल से लेके नीचे डॉक्टर नहीं, नीचे हॉस्पिटल का व्यवस्था को भी सुधारने का चीज़ है। जाइए पीएमसीएच, पता लगेगा कि क्या स्थिति है पीएमसीएच में। तो ये नीचे से लेके ऊपर तक का सुधारने की चीज़ है और जब तक ये नहीं सुधरेगा ना, bihar दो दो भारत देश ही दो दो बार आप देख लिया स्थिति काल, आपातकाल कैसा रहा, आ, कोरोना में bihar देखा क्या हालात रही bihar के साथ, लेकिन कोरोना से भी गवर्नमेंट नहीं चेती है कि हमें क्या-क्या करना होगा। आज डेंगू के हजारों हजारों केसेस आ चुके हैं, खैर रिकवरी भी है उसमें नहीं हम कहेंगे, लेकिन आज क्या स्थिति है सरकारी हॉस्पिटल का, और क्या हर हर गरीब के पास पचास हज़ार एक लाख रुपया है जो यहाँ पर इलाज करा सकता है? प्राइवेट में नहीं करा सकता है। जब प्राइवेट में नहीं करा सकता है तो गरीब आदमी जाएगा कहाँ? पीएमसीएच जाएगा, और पीएमसीएच में इलाज ही नहीं है। अपग्रेड करने का चीज़ है। मैं माननीय bihar सरकार से अपील करूंगा कि bihar के जितने भी सरकारी अस्पताल हैं उस सबको ऐसा बना दे ताकि एक गरीब भी आए तो इलाज वहां पर बेहतर कराए, और कम से कम bihar सरकार को अच्छा तो बोलेगा ना कि नहीं सुविधा दिया है अच्छा। यहाँ तो भाई अभी जितने गरीब, आधा गरीब मरते हैं पैसे के अभाव में। अमीर के पास तो पैसा है तो चल जाएगा मेदांता, वो चल जाएगा दिल्ली, चल जाएगा कहाँ, चल जाएगा और कहीं।
राज्य सरकार तो कह रही है कि केंद्र सरकार पैसा ही नहीं दे रही है, कैसे होगा?
सर, केंद्र सरकार पैसा दे रही है कि नहीं दे रही है मैटर नहीं है, क्योंकि केंद्र सरकार तो फेंकने में महाने है, कितना देंगे, इतना देंगे, इतना देंगे, वो फेंकने में कोई कमी नहीं है उनका। चुनाव आता है तो केंद्र सरकार की स्थिति आप देखते हैं, दो लाख बोलने का है चीज़ कि दो लाख रोजगार देंगे, वह सीधे बोलते हैं दो करोड़ रोजगार देंगे। डॉलर कहाँ चल जाएगा, रुपया कहाँ गिर जाएगा, वो सब बोलते हैं चुनाव के समय, लेकिन बाद में क्या हो जाता है राम जाने। अर्थव्यवस्था के बारे में क्या होता है, अब बाद में क्या होता है, कुछ छिपा हुआ थोड़े है।
हो तो रहा है, छापामारी चल रहा है हर जगह, और क्या चाहिए?
तो छापामारी तो, तो वैसा जिसका सत्ता है केंद्र में, आप तो देख रहे हैं जिसका अभी सत्ता है वो सारे सरकारी संस्थानों को दुरुपयोग करने में लगा हुआ है। और आपको, आपको हम बता दें कि जो पूरे वर्ल्ड में जो सेकेंड नंबर पर पूंजीपति में आ गए हैं, उनका आज से दो साल पहले क्या स्थिति था, अचानक से इतना कहाँ भाग गए। और यहाँ का गरीब का आदमी गरीब होते जा रहा है, अमीर है जो कुछ, भारत तो है, केंद्र सरकार जो चंद पूंजीपतियों का है जो कि मैंने प्रधानमंत्री हैं, यहाँ आम आदमी गरीब आदमी का प्रधानमंत्री कहाँ है? तो बहुत है। अब बात यह है कि bihar सरकार को इसमें कहीं ना कहीं बेहतर स्वास्थ्य सुविधा देना होगा bihar में, और साथ-साथ रोजगार को भी लेकर चलना होगा। और आपके चैनल के माध्यम से हम bihar वासियों को कहेंगे कि आप अपने घर में छिड़काव कराएं डेंगू से बचने के लिए, और ज़रूरी एहतियात को बरतें ताकि आप सुरक्षित हों। बस।
जी बिल्कुल, तो हमारे साथ राजू दानवीर थे कि जो जाप के युवा प्रदेश अध्यक्ष थे, उन्होंने बताया है कि किस प्रकार से तमाम चीज़ों को लेकर जो हमारे पास सवाल थे हमने पूछे हैं इनसे, और भी अपडेट्स होंगे वो हम आप तक पहुंचाएंगे। बने रहिए news4Nation के साथ। नमस्कार।